दोस्तो नमस्कार शुआगत है कामिल नई वीडियो में यह कहानी सची गटना पर अधरित है एक दिन एक लड़का जो की एक कमपनी में काम किया करता था उसे किसी भी भूत प्रित पर कोई इस्वास नहीं था वह भूत परित को बस दिमाग कपरम मानता था एक दिन उसके कमपनी में कुछ काम बढ़ गया जिसके करन उसे घर वापिस आने में देर हो गई वह अपने ओफिस से तेर रात को निकला वह अपने बाइक से था कुछ दूर चलने के बाद उसका बाइक खराब हो गया अब वह अपनी बाइक को पैदल ही लेकर चल दिया कुछ देर बाद उसे एक पस स्टूप दिखा वह कुछ देर वहां रुका उसके पास एक सादू आकर बैट गया सादू अपने पास एक बिड़ी रखा हुआ था वह अजीब तरीके से उसे पी रहा था उस लड़के की एक आदत थी कि वह किसी से भी बात करना सुरू कर दे बस सब जूटी बाते हैं सादू ने कहा तुम भले ही भूत प्रेत को मानो या ना मानो फिर भी मानो लेकिन तुम यह नहीं कहो कि भूत प्रेत नहीं होते हैं यह सब कुछ होते हैं इस पर उस लड़के को थोड़ी हासी आ गई उसने कहा भूत होते हैं तो हमें क्यों नहीं को कहा फिर क्या था वहे दोनों चल दिये रास्ते में इस रड़के को थोड़ा ड़र लगने लगा फिर भी वहे अपने ड़र को क्यम करके आगे बढ़ता जा रहा था उस देर के बाद में संसान घाट में अभी कुछ लासे चल रही थी सादू ने उसको एक ऐसे इस्थान पर बैठाया जहां कुछ समय पहले की लास जली थी सादू ने जमीन में एक लोहे काखिल गाड़ दिया उसमें एक धागा बांदिया इस दागे को अंतिन दोर से उस लड़के को पकड़ने कहा अब उस लड़के को हद से अदर लगने लगा था उसकी सांस्टेज हो रही थी इ उसने दागे को सादू ने कुछ बतासा को चार जगह पर बांदिया रख दिया सारे बतासे उस दागे की पास ही एक लाइन में रखे हुए थे उसके बाद सादू ने लड़के को साउधान किया अभी कुछ आत्मा को इसको खाने आएगी जब तक वह इसको खाकर चले ना ओसे नखे उसे उसके उसके उपर विश्वास नहीं हो रहा था वास्ताव में वहां चार आत्मा थी जो की वता से खा रही थी लेकिन जब उसने वी है सब देखा उसने पडोस में रहने वाले वेक्ति की आत्मा भी देखी वहां पर जो की कुछ दिन पहले ही मर उसके हाथ से धागा भी छूट गया अब वहां पर वह सादू भी नहीं था व इसको पीछे से कई तरगी आवाज आ रही थी लेकिन उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा अपने घर जाने के बाद उसने यह ऐसा कुछ अपने माता पिता को अपता है फिर वहें अपने कमना की सो गया अगले दिन वहें उसक्तियां के फिली और सम्चांधार अपने खिली और उसी इस्थान पर जहां उसने ऐसा बाद हो देगा था उसके बाद वहब दिमागी तोर पर बीमार रहने लगा है थैंक्यों दोस्तियां